Friends, मैं रंजीत आप सभी को S1 coaching center में स्वागत करता हूं। Friends, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि संक्षिप्त शब्दों के पूर्ण रूप के बारे में, क्योंकि क्या होता है कि यहाँ से किसी भी एग्जाम में, जैसे एसएससी हो या रेलवे हो या फिर बैंकिंग हो, एक या दो क्वेश्चन क्या होता है देखने को मिल जाता है। तो उस एग्ज़ाम के पर्पज़ से आज का वीडियो क्या होता है बहुत ज़रूरी हो जाता है। और वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला देखते हैं हम लोग सी आर वाई, मतलब क्या हुआ, इसका पूरा रूप full form क्या हुआ, तो चाइल्ड रिलीफ एंड यू। तो सी आर आई का full form क्या हुआ, तो चाइल्ड रिलीफ एंड यू। उसके बाद देखिए S I M, S I M का full form क्या हुआ, सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। फिर उसके बाद है यू जी सी, इसका full form हुआ यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। उसके बाद है आर पी एफ, मतलब रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। फिर उसके बाद है सी ए एस, इसका full form हुआ कंडीशनल एक्सेस सिस्टम। फिर उसके बाद है एस ए आर एस, इसका full form हुआ सीवियर एक्यूट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम। फिर उसके बाद देखिए A T M, A T M का full form क्या हुआ, तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन। फिर उसके बाद देखिए एस एम एस, इसका full form क्या हुआ, शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस। उसके बाद देखिए ए आई डी एस, इसका full form क्या, तो acquired immuno deficiency syndrome. A I D S का full form क्या हुआ, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। उसके बाद देखिए H U F, H U F का full form क्या हुआ, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। उसके बाद है सी सेट, सी सेट का full form क्या हुआ, civil services aptitude test. Friends, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो उसको लाइक करें और शेयर भी करें। उसके बाद है वी ए टी, इसका full form क्या हुआ, तो वैल्यू एडेड टैक्स। उसके बाद है H I V, H I V का full form क्या हुआ, ह्यूमन इम्यूनो वायरस। उसके बाद है S T D, S T D का full form क्या हुआ, स्टडी ट्रंक डायलिंग। उसके बाद देखिए, उसके बाद है I S D, I S D का full form क्या हुआ, इंटरनेशनल सब्सक्राइबर डायलिंग। उसके बाद है P C O, P C O का full form क्या हुआ, पब्लिक कॉल ऑफिस। उसके बाद है पी टी आई, इसका full form क्या हुआ, तो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। फिर उसके बाद है C D M A, C D M A का full form क्या हुआ, कोड डिविजनल मल्टीपल एक्सेस।
उसके बाद M R I M R I का full form क्या हुआ? तो मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। उसके बाद देखिए टी आर पी, तो टी आर पी का full form क्या हुआ? Television rating point. उसके बाद डी टी पी, तो डी टी पी का full form क्या हुआ? Desktop publishing. उसके बाद है T R A I, T R A I का full form क्या हुआ? तो telecom regulatory authority of India. उसके बाद M N P, M N P का full form क्या हुआ? तो मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी। उसके बाद G S M, G S M का full form क्या हुआ? Group special mobile. उसके बाद देखिए बी एस एन एल, तो बी एस एन एल का full form क्या हुआ? तो भारत संचार निगम लिमिटेड। फिर उसके बाद है एम टी एन एल, तो एम टी एन एल का full form क्या हुआ? तो महानगर टेलीकॉम निगम लिमिटेड। उसके बाद I R C T C, तो I R C T C का full form क्या हुआ? तो Indian railway catering and tourism corporation. उसके बाद देखिए I P O, I P O का full form क्या हुआ? तो इनिशियल पब्लिक ऑफर। उसके बाद S E B I, SEBI, SEBI का full form क्या हुआ? तो security and exchange board of India. उसके बाद A I R, A I R का full form क्या हुआ? तो ऑल इंडिया रेडियो। उसके बाद है C I D, C I D का full form क्या हुआ? तो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। उसके बाद है सी टी बी टी, तो सी टी बी टी का full form क्या हुआ? Comprehensive test ban treaty. उसके बाद है ई सी जी, ई सी जी का full form क्या हुआ? तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। उसके बाद क्या है? ई ई जी, ई ई जी का full form क्या हुआ? तो इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफी। उसके बाद है ई वी एम, तो ई वी एम का full form क्या हुआ? तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। उसके बाद है एफ आई आर, तो एफ आई आर का full form क्या हुआ? First information report. उसके बाद देखिए जी पी ओ, तो जी पी ओ का full form क्या हुआ? तो जनरल पोस्ट ऑफिस। उसके बाद है जी आई सी, जी आई सी का full form क्या हुआ? तो जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। उसके बाद है I A S, I A S का full form क्या हुआ? तो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। उसके बाद है डी एन एस, तो डी एन एस का full form क्या हुआ? तो डोमेन नेम सिस्टम।
उसके बाद है आईपीएस, तो आईपीएस का full form क्या हुआ? इंडियन पुलिस या इंडियन पोस्टल सर्विस। आईपीएस का full form क्या हुआ? इंडियन पुलिस या इंडियन पोस्टल सर्विस। उसके बाद है आईएफएस, तो आईएफएस का full form क्या हुआ? इंडियन फॉरेस्ट या फिर इंडियन फॉरेन सर्विस। उसके बाद आईपीसी, आईपीसी का full form क्या हुआ? तो इंडियन पेनल कोड। उसके बाद देखिए आईएसओ, तो आईएसओ का full form क्या हुआ? तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद है ओबीसी, ओबीसी का full form क्या हुआ? अदर बैकवर्ड कम्युनिटी या फिर अदर बैकवर्ड क्लासेज हुआ। उसके बाद P I N, P I N का full form क्या हुआ? तो पोस्टल इंडेक्स नंबर। उसके बाद है डब्लू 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 का full form क्या हुआ? तो वर्ल्ड वाइड वेब। उसके बाद है H T M L, H T M L का full form क्या हुआ? तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। उसके बाद है एच टी टी पी, तो एच टी टी पी का full form क्या हुआ? तो hyper text transfer protocol. H T T P का full form क्या हुआ? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। उसके बाद आर टी आई, तो आर टी आई का full form क्या हुआ? तो राइट टू इंफॉर्मेशन। उसके बाद है आर बी सी, तो आर बी सी का full form क्या हुआ? तो रेड ब्लड सेल। उसके बाद है बी बी सी, तो बी बी सी का full form क्या हुआ? तो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन। उसके बाद है P A N, P A N का full form क्या हुआ? तो परमानेंट अकाउंट नंबर। उसके बाद देखिए पी डी एफ, तो पी डी एफ का full form क्या हुआ? Portable document format. P D F का full form क्या हुआ? Portable document format. Friends, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको लाइक करें और शेयर भी करें अपने दोस्तों के पास। उसके बाद है आई एफ एस सी, तो आई एफ एस सी का full form क्या हुआ? तो इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। ये आई एफ एस सी का full form क्या हुआ? इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। उसके बाद है एफ एस एस ए आई, तो एफ एस एस ए आई का full form क्या हुआ? Food safety and standards authority of India. उसके बाद वाईफाई, तो वाईफाई का full form क्या होता है? वायरलेस फिडिलिटी। ये तो बहुत लोगों ने नाम सुना होगा वाईफाई, तो वाईफाई का full form क्या हुआ? वायरलेस फिडिलिटी।
उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या है गूगल। तो गूगल का देखिए ये भी बहुत से लोगों का फ़ोन में भी रहता है, लेकिन इसका full form नहीं पता होता है, तो वो जान लें। तो देखिए गूगल का full form क्या होता है, global organisation of oriented group language of earth. क्या होता है गूगल का full form, एक बार फिर से देखें, global organisation of oriented group language of earth. उसके बाद है याहू। याहू का full form क्या होता है, yet another hierarchical officious oracle. क्या होता है याहू का full form, yet another hierarchical officious oracle. उसके बाद देखिए कंप्यूटर। Friends देखिए कंप्यूटर ये अक्सर हर जगह पूछा जाता है कि कंप्यूटर का full form बताइए, कंप्यूटर में एम का मतलब बताइए, टी का मतलब बताइए, तो अच्छे से जान लें आज। देखिए क्या होता है कंप्यूटर का full form, तो common oriented machine particularly united and used for the technical and educational research. एक बार फिर से देखें, common oriented machine particularly united and used for the technical and educational research. चलिए उसके बाद देखते हैं virus, V I R U S, इसका full form क्या होता है, तो vital information resources under siege. क्या होता है ये वायरस का full form, तो vital information resources under siege. उसके बाद देखिए ए पी आई, तो ए पी आई का full form क्या होता है, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। क्या होता है, application programming interface, A P I का full form होता है। उसके बाद देखिए बी आई ओ एस, तो बी आई ओ एस का full form क्या होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। क्या होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। उसके बाद देखिए डी पी आई, तो डी पी आई का full form क्या होता है, डॉट्स पर इंच। उसके बाद देखिए डी वी आई, तो डी वी आई का full form क्या होता है, डिजिटल विजुअल इंटरफेस। क्या होता है डी वी आई का full form, digital visual interface. Friends अगर वीडियो पसंद आ रहा है उसको लाइक भी करें। उसके बाद देखिए एफ ए टी, तो एफ ए टी का full form क्या होता है, तो फाइल एलोकेशन टेबल। क्या होता है एफ ए टी का full form, file allocation table. देखिए friends ये एग्जाम के अलावे ऐसे भी रियल लाइफ में भी ऐसे वर्ड को क्या होता है देखने को हर जगह मिल जाता है, लेकिन इसका मतलब नहीं पता होता है, तो अच्छे से देखें ताकि उसको दिक्कत ना हो समझने में। उसके बाद देखिए ई एम आई, तो ई एम आई का full form क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेस। क्या होता है ई एम आई का full form, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेस।
चलिए उसके बाद देखते हैं जीबी, जो यूज किया जाता है आजकल लोगों के मुंह से बोला जाता है जीबी, कितने जीबी का डाटा डलाए, कितना जीबी आपके मोबाइल में है, तो इसके बारे में जान लें। जीबी का मतलब क्या होता है? गीगाबाइट। उसके बाद देखिए जी यू आई, तो जी यू आई का full form क्या होता है? ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। उसके बाद देखिए ए एम पी एम, ये भी नाम सुने होंगे सब कोई कि कितना बज रहा है, दस ए एम हो रहा है, बारह पी एम हो रहा है, ऐसे। तो इसका full form जान लें। तो देखिए ए एम, ए एम का मतलब होता है एंडो मेरिडियन। क्या होता है ए एम का मतलब? एंडो मेरिडियन। उसके बाद होता है पी एम, तो पी एम का full form क्या होता है? पोस्ट मेरिडियन। तो देखिए ए एम माने एंडो मेरिडियन और पी एम माने पोस्ट मेरिडियन, तो दोनों जान लें। उसके बाद देखिए डी ओ बी, तो डी ओ बी का मतलब होता है डेट ऑफ बर्थ, जो हर कोई बोलता है कि डेट ऑफ बर्थ है किसका है, मतलब क्या D O B, date of birth. उसके बाद देखिए डी एन ए, तो डी एन ए का मतलब क्या होगा? डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। क्या होता है डी एन ए का full form? Deoxy ribo nucleic acid. उसके बाद देखिए ये क्यू आर कोड जो हर मोबाइलों में रहता है या कहीं भी देखने को मिलता है, एक कोड जिसको बोलते हैं क्यू आर कोड, इसका full form क्या होता है? तो क्विक रिस्पॉन्स कोड। क्या होता है क्यू आर कोड का full form? तो क्विक रिस्पॉन्स कोड। उसके बाद देखिए एल एल बी, तो एल एल बी का full form क्या होता है? बैचलर ऑफ लॉ। जो कोई लॉ का जो डिग्री लेता है ना तो उसको शॉर्ट में लोग एल एल बी बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं बैचलर ऑफ लॉ। उसके बाद यहाँ आगे, आगे देखिए तो यू ए ई, ये देश का नाम है, तो इसका full form क्या होता है? तो यूनाइटेड अरब अमीरात। यू ए ई का full form क्या होता है? यूनाइटेड अरब अमीरात। उसके बाद देखिए एन जी ओ, तो एन जी ओ का full form क्या होता है? तो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ये भी एक क्या एक इंस्टीट्यूट है, एक संस्था का नाम है एन जी ओ। तो इसका full form क्या होता है? Non governmental organisation. उसके बाद देखिए आई सी यू, तो आई सी यू क्या होता है? ये इंटेंसिव केयर यूनिट होता है, जो हॉस्पिटलों में देखिएगा कि मिल जाता है लिखा हुआ कि पेशेंट को आई सी यू में भर्ती किया गया है, तो उसका पूरा रूप क्या होता है? तो उसका होता है इंटेंसिव केयर यूनिट। उसके बाद देखिए एस डी एम, ये एस डी एम क्या होता है? तो एस डी एम का देखिए सब डिविजनल मजिस्ट्रेट होता है। ये एस डी एम होता है जो एक डिवीजन होता है ना, एक जिला वगैरह में, तो वहाँ रहता है एक मजिस्ट्रेट के रूप में। तो वहाँ पे सुने होंगे आप लोग नाम कि एस डी एम है यहाँ का। तो उस एस डी एम का पूरा रूप क्या होता है? तो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट। उसके बाद देखिए ई एम आई, तो ई एम आई का full form क्या होता है? तो होता है equated monthly instalment. E M I का full form क्या होता है? Equated monthly instalment.
उसके बाद देखिए आईटीआई, तो आईटीआई, तो आईटीआई का full form क्या होता है? इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। क्या होता है आईटीआई का full form? Industrial training institute. उसके बाद देखिए केएफसी, एक बहुत ही धनी कंपनी का नाम है, बहुत बड़ा कंपनी का नाम है केएफसी। full form क्या होता है? तो केंटकी फ्राइड चिकन। क्या होता है? Kentucky fried chicken. उसके बाद देखिए ये बीएमडब्ल्यू एक कंपनी का नाम है, तो बीएमडब्ल्यू, तो ये बीएमडब्ल्यू का full form क्या होता है? तो बावारियन मोटर वर्क्स। क्या होता है बीएमडब्ल्यू का full form? Bavarian motor works. उसके बाद देखिए एनआरआई, तो एनआरआई का full form क्या होता है? Non resident Indian. क्या होता है एनआरआई का full form? Non resident Indian. उसके बाद देखिए बीबीए, बीबीए का full form क्या होता है? बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। क्या होता है बीबीए का full form? Bachelor of business administration. उसके बाद देखिए सीबीआई, तो सीबीआई का full form क्या होता है? तो सीबीआई का full form होता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। क्या होता है सीबीआई का full form? Central bureau of investigation. उसके बाद देखिए सीईओ, तो सीईओ का full form क्या होता है? Chief executive officer. क्या होता है सीईओ का full form? Chief executive officer. उसके बाद एनसीआर, तो एनसीआर का full form क्या होता है? नेशनल कैपिटल रीजन। क्या होता है एनसीआर का full form? National capital region. उसके बाद देखिए ओके, तो ओके हर कोई बोलता है ओके सब ठीक है, तो ये ओके का full form क्या होता है? ऑल करेक्ट। क्या होता है ओके का full form? All correct. उसके बाद देखिए एफ ए क्यू, फेक जिसको बोलते हैं, तो एफ ए क्यू का full form क्या होता है? तो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। क्या होता है एफ ए क्यू का full form? Frequently asked questions. उसके बाद देखिए ए एम डी, तो ए एम डी का full form क्या होता है? एडवांस माइक्रो सिस्टम। सॉरी, क्या होता है ए एम डी का? एडवांस माइक्रो डिवाइस सिस्टम नहीं होता है। ए एम डी का full form क्या होता है? एडवांस्ड माइक्रो डिवाइस। उसके बाद देखिए सी डी, तो सी डी का full form क्या होता है? Compact disc. Friends अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें और शेयर भी करें। उसके बाद देखिए सी डी रोम, तो C D ROM, C D ROM का full form होता है compact disc read only memory. क्या होता है सी डी रोम का full form? Compact disc read only memory. उसके बाद देखिए डी वी डी, तो डी वी डी का full form क्या होता है? Digital versatile disc. फिर है सी पी यू, तो सी पी यू का full form क्या होता है? Central processing unit. Friends ये सब कंप्यूटर का पार्ट्स का full form है, तो ये भी याद रखें।
उसके बाद देखिए टू जी, जो आजकल फ़ोनों में चला था, एक क्रेज है ये two G, three G, four G, five G, एक जनरेशन है। तो ये टू जी का full form क्या होता है? तो टू जी होता है second generation of mobile technology. उसी प्रकार थ्री जी का full form क्या हुआ? तो third generation of mobile technology. फिर उसी प्रकार देखिए फोर जी, तो फोर जी का full form क्या होगा? तो वही होगा fourth generation of mobile technology. इसी तरह आगे आएगा फाइव जी, तो वो क्या होगा? Fifth generation of mobile technology. तो इसी तरह रेंज में इसको याद करते रहें। उसके बाद है एफ टी पी, तो एफ टी पी का full form होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। क्या होता है एफ टी पी का full form? File transfer protocol. उसके बाद है आई पी, तो आई पी का full form होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। उसके बाद देखिए डब्ल्यू ए एन, जिसका full form होता है वाइड एरिया नेटवर्क। फिर है एल ए एन मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। उसके बाद है एम ए एन मतलब मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। फिर है जी पी आर एस मतलब जनरल पैकेट रेडियो सर्विस। उसके बाद देखिए G S M, G S M का full form क्या होता है? तो global system for mobile application. क्या होता है जी एस एम का full form? Global system for mobile application. उसके बाद एम एम एस, तो एम एम एस का full form क्या था? मल्टीमीडिया मैसेज सर्विस। क्या होता है एम एम एस का full form? Multimedia message service. उसके बाद देखिए W A P, W A P का full form होता है वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। क्या होता है? Wireless application protocol. फिर है एम बी पी एस, तो ये एम बी पी एस का full form क्या होता है? मेगाबाइट पर सेकेंड। क्या होता है? मेगाबाइट पर सेकेंड। इसी तरह के बी पी एस, ये होता है किलोबाइट पर सेकेंड। उसके बाद देखिए एम बी मतलब मेगाबाइट, के बी मतलब किलोबाइट, टी बी मतलब टेराबाइट और जी बी मतलब गीगाबाइट। तो देखिए आप लोग जानते होंगे कि क्या कि दस सौ चौबीस जो बाइट होगा वो क्या होगा? वो एक एम बी होगा। उसी प्रकार दस सौ चौबीस एम बी एक जी बी, फिर उसी प्रकार दस सौ चौबीस एम बी तो वो क्या होगा? एक जी बी। तो इस प्रकार याद रखें। उसके बाद देखिए ओ एम आर, तो ओ एम आर का full form क्या होता है? Optical mark recognition. उसके बाद देखिए I am E I, तो I am E I का full form क्या होता है? तो इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी। क्या होता है? International mobile equipment identity. उसके बाद है ई एस एन, तो ई एस एन का full form होता है इलेक्ट्रॉनिक सीरियल नंबर। उसके बाद है U P S, uninterrupted power supply, uninterrupted power supply. फिर एच डी एम आई मतलब हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस। फिर है वी पी एन मतलब वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क।
उसके बाद देखिए, उसके बाद है एल ई डी मतलब लाइट एमिटिंग डायोड। फिर है वी जी ए मतलब वीडियो ग्राफिक्स एरे एरे। उसके बाद है क्यू वी जी ए मतलब क्वार्टर वीडियो ग्राफिक्स। फिर है डब्ल्यू वी जी ए मतलब वाइट वीडियो ग्राफिक्स अरे। उसके बाद देखिए क्या है W X G A white screen extended graphics area. क्या होता है? White screen extended graphics area. फिर है यू एस बी मतलब यूनिवर्सल सीरियल बस। उसके बाद क्या है डब्ल्यू एल ए एन मतलब वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। फिर है पी पी आई मतलब पिक्सेल पर इंच। फिर एल सी डी मतलब लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। उसके बाद है ए पी के मतलब ऑथेंटिकेटेड पब्लिक की। क्या होता है? ऑथेंटिकेटेड पब्लिक की। फिर सी डी एम ए मतलब कोड डिविजनल मल्टीपल एक्सिस। क्या होता है? कोड डिविजनल मल्टीपल एक्सिस। फिर है डी टी पी मतलब डेस्कटॉप पब्लिशिंग। उसके बाद है जी पी एस मतलब ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। क्या होता है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। उसके बाद है ओ एस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम। और उसके बाद है ओ टी जी मतलब वन द गो। तो बस ये अंत था friends. अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसको प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करें। और हाँ, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फिर चलिए मिलते हैं अगला वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.